अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है आसिफ नवाज़ और आप देख रहे हैं आपका अपना प्यारा YouTube channel I am teacher. आप हमारे इस चैनल को अपने यूट्यूब के सर्च बार पर जाके at the rate I am teacher thirty three लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज की हमारी जो वीडियो है वो Future Tense पर है। तो Future Tense को हम ब्रीफली जो है वो डिस्कस करेंगे, उसकी टाइप्स के बारे में, उसके फॉर्म्स के बारे में और टाइप्स कैसे यूज़ होती हैं उसकी फॉर्म्स में और उसकी समरी के बारे में पढ़ेंगे। तो पढ़ना क्या है, हमने Introduction करना है Future Tense का, उसके बाद आ, हमने उसकी टाइप्स हैं उनके बारे में पढ़ना है और उसकी जो properties है, यानी जितनी भी फ्यूचर की फॉर्म्स हैं, जैसे interrogative, हमारे पास active voice, passive voice and negative sentence, उसमें जो इसकी टाइप्स यूज़ होती हैं उसके बारे में हम स्टडी करेंगे डिटेल से, और उसके अलावा हम इस सारे की जो है ना समरी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो सबसे पहले हम Future Tense के बारे में देखते हैं। Future Tense हमारे पास है क्या? तो Future Tense दरअसल ये नहीं कि आप फ्यूचर की बात, फ्यूचर में बात कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो फ्यूचर में हो सकता है, इंडिकेशन कर रहे हैं फ्यूचर के बारे में, उसको हम Future Tense या ज़माना मुस्तकबिल का नाम देते हैं। इसमें जो है मैं सबसे पहले आपको एग्जांपल दिखा, स्ट्रक्चर हम जो है ना सिम डिफरेंट तरह से हम पढ़ते हैं उसकी टाइप्स के मुताबिक। जैसे सिंपल टेंस में फिर हम जो है ना उसे ले जाते हैं कंटिन्यूस टेंस में या प्रो, प्रोग्रेसिव आप कह सकते हैं, फिर हम परफेक्ट टेंस में उसे ले जाते हैं, फिर हम उसे परफेक्ट कंटिन्यूस में ले जाते हैं। तो डिफरेंट तरह, डिफरेंट टाइप्स में रख के इसका डिफरेंट तरह से हम स्ट्रक्चर इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इसमें जो कॉमन चीज़ यूज़ होती है वो विल यूज़ होती है। जैसा कि मैंने नोट में भी बताया हुआ है कि हमारे पास जो विल शेल जो है वो एज अ हेल्पिंग वर्ब इसमें यूज़ होगा और फिर उसके अकॉर्डिंग जो है हम वर्ब की फॉर्म लगाएंगे। हम जो आज के ज़माने में, मौजूदा ज़माने में विल का इस्तेमाल करते हैं, शेल इस्तेमाल नहीं करते। जैसे यहाँ एग्जांपल है, I will visit my grandparents next week, John will punish you. तो यहाँ पर हम फ्यूचर को इंडिकेट करने के लिए विल का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उम्मीद है Future Tense की आपको समझ आई होगी। तो इसकी टाइप की तरफ चलते हैं। हमारे पास इसकी चार टाइप्स हैं, future simple tense, future progressive, future perfect tense and future progressive pro, future perfect progressive. तो सबसे पहले हम फ्यूचर सिंपल टेंस के बारे में स्टडी करते हैं, आखिर वो हमारे पास है क्या। तो ऐसा टेंस जो कि हम कहें कि फ्यूचर में ऑन गोइंग नहीं रहेगा, हाँ फिर वो जारी नहीं रहेगा फ्यूचर में, बल्कि किसी ना किसी पॉइंट तक ख़त्म हो जाएगा, तो हम उसे फ्यूचर सिंपल का नाम देते हैं। एक सादा जुमला होता है, उसमें जो स्ट्रक्चर आता है बिल्कुल सादा सा स्ट्रक्चर है। मैं पहले बता चुका हूँ, हमारा जो मेन हेल्पिंग वर्ब है वो विल ही है। हम ज़्यादातर विल ही यूज़ करते हैं, शैल आजकल के ज़माने में यूज़ नहीं होता। तो फ्यूचर सिंपल में हम सबसे पहले सब्जेक्ट लेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब लेंगे और फिर हम वर्ब की पहली फॉर्म लेंगे। तो इसमें एग्जांपल देख लेते हैं, I visit my grandparents next week. तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम फ्यूचर में बात नहीं कर रहे, लेकिन फ्यूचर के बारे में इंडिकेशन दे रहे हैं, फ्यूचर के बारे में उस जो फ्यूचर में होना है उसके बारे में अपनी राय दे रहे हैं। ठीक है जी। I will go to the gym, I will go to the gym tomorrow, मैं जो है ना कल जिम जाऊंगा। अब यहाँ पर जैसे मैंने पहले बताया है कि हमारे पास जो विल है वो इंडिकेट करता है फ्यूचर को, जिसके मुताबिक हम एक्शन लेके चलते हैं अपना। ठीक है जी। अच्छा, अब नेक्स्ट चलते हैं हम फ्यूचर प्रोग्रेसिव के बारे में। मैं पहले active voice के बारे में बात कर रहा हूँ, ये सारे active voice हैं, यानी बिल्कुल सीधा जुमले हैं, सादा जुमले हैं बिल्कुल। और सबसे पहले हम active voice की बात करेंगे, उसके बाद हम सब जो टाइप्स हैं, जितनी भी टाइप्स हैं, उनको एक बार एक्सप्लेन करके, उनको समझ के एक बार ही इनका जो है ना इनको कंपैरिजन, इनका कंपैरिजन करेंगे passive voice में, फिर हम interrogative में, फिर हम negative tense में, सेंटेंस में, इस तरह से हम एक बार ही इनका कंपैरिजन करेंगे। इसलिए आपने इन टाइप्स को अच्छी तरह से समझ लेना है। तो फ्यूचर प्रोग्रेसिव क्या है कि हम इंडिकेट करते हैं किसी भी एक्शन के बारे में, किसी भी काम के बारे में कि वो फ्यूचर में भी जारी रहेगा, किसी भी स्पेसिफिक टाइम में वो फ्यूचर में भी जारी रहेगा। ठीक है जी। तो इसका स्ट्रक्चर सिंपल है, इसमें एक चीज़ का इजाफा होता है विल के बाद, वो है बी। बी की हम फॉर्म जानते हैं, जब भी प्रोग्रेसिव में बी आता है तो या तो वो खुद बी आता है या उसकी चार फॉर्म्स, पांच फॉर्म्स है, is, are, am, was and were. Is, are, am present में हमारे पास होती है और जो वाज वर है वो हमारे पास पास्ट में होती है। ठीक है जी। तो इज़, आर, एम और वाज वर ये हमारे पास बी की फॉर्म है, और जब भी प्रोग्रेसिव में बी की फॉर्म आती है तो हमारे पास उसके बाद हमेशा मेन वर्ब के साथ या बेस फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफा होता है। चलें जी एग्जाम्पल देख लेते हैं। She will be studying, she अब आगे विल, आगे बी, आगे स्टड, जो स्टडी है हमारे पास बेस फॉर्म है वर्ब की और आईएनजी उसके साथ लग गया है तो स्टडिंग बन गया है। तो for the for the exam tonight, यानी आज रात को, अभी रात आई नहीं लेकिन आनी है, तो हम इंडिकेट कर रहे हैं कि वो जो है वो आज रात को अपने इम्तहानात के लिए पढ़ रही होगी। अब जो विल है उसने फॉलो किया है जो है ना बी की फॉर्म को, बी की फॉर्म को फॉलो करते हुए वो आगे बढ़ता है और फिर हमारे पास जो प्रेजेंट पार्टिसिपल है यानी हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है उसके साथ आईएनजी का इजाफा होता है। इसके अलावा दूसरी एग्जांपल भी मैंने इसीलिए दी है ताकि आपको पहली नहीं आती तो दूसरी की समझ आ जाए। ही विल बी गोइंग, अब गो हमारे पास बेस फॉर्म है और आईएनजी उसके साथ इजाफा हो जाता है और हमारे पास he will be going to gym tomorrow.
अच्छा जी, नेक्स्ट हम चलते हैं अपने फ्यूचर परफेक्ट की तरफ। फ्यूचर परफेक्ट को हम अच्छी तरह से देखते हैं कि फ्यूचर परफेक्ट है क्या। फ्यूचर परफेक्ट दरअसल ऐसा काम है जो हम कहते हैं कि फ्यूचर में उसको इंडिकेट करते हैं कि वो फ्यूचर में उस टाइम तक, किसी स्पेसिफिक टाइम तक मुकम्मल हो जाएगा। यानी मैं फ़र्ज़ करो मैं आपको कहता हूँ कि आज आज रात 12 बजे तक मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँगा, ठीक है जी। अब यहाँ पर मैं ये ज़रूरी नहीं कि वीडियो 12 बजे तक अपलोड हो जानी है, लेकिन मैं इंडिकेशन दे रहा हूँ कि वो चीज़ डन हो जाएगी। परफेक्ट का मतलब ये मुकम्मल होना। तो अगर कोई चीज़ हम मुकम्मल करने की तरफ जाते हैं तो उसे हम परफेक्ट का नाम देते हैं। तो इसका हम सिंपल जो है ना वो स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस विल है प्लस में जो बेस वर्ब होता है उसके साथ हम ईडी का इजाफा करते हैं, या फिर वैसे भी हम ईडी का इजाफा करते हैं और थर्ड फॉर्म, या फिर आप कह सकते हैं हम जो बेस वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ पर by next year I will have graduated from college के अगले साल तक, या फिर अगले साल मैं अगले साल तक मैं ग्रेजुएट हो चुका हूँगा, ठीक है। मैं इंडिकेट कर रहा हूँ कि मैं अगले साल तक पक्का जो है ना वो अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल कर चुका हूँ। तो यहाँ पर जो विल है वो उसने जो है ना हैव और हैज़ की फॉर्म्स को इस्तेमाल किया। और जब भी हम परफेक्ट की बात करते हैं तो हैव और हैज़ की फॉर्म में तीन हेल्पिंग वर्ब आते हैं, हैव, हैज़ और हैड। हैव हैज़ जो है वो प्रेजेंट में इस्तेमाल होते हैं और हैड जो है वो परफेक्ट में, जो पास्ट में इस्तेमाल होता है। और इसके बाद क्या होता है कि हमारे पास हैव और हैज़ के बाद हमेशा पास्ट पार्टिसिपल आता है, मतलब भी उसके साथ थर्ड फॉर्म लगती है। लेकिन जी हम अपनी आखिरी टाइप की तरफ चलते हैं। फ्यूचर की जो आखिरी टाइप है उसका नाम है फ्यूचर परफेक्ट प्रोग्रेसिव, या फिर आप कह सकते हैं फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। इसमें क्या कहता है कि कहता है कि एक कोई भी पॉइंट है हमारे पास, आज से ले लें, पास से ले लें, हाल से ले लें, जहाँ से मर्ज़ी ले लें, वहाँ से कोई काम शुरू हुआ है और हम फिर फ्यूचर में इंडिकेट करते हैं कि इस इस जो पॉइंट तक है, इस वक्त तक मेरे पास ये काम मुकम्मल हो चुका होगा। यानी मैंने अब फ़र्ज़ करें मैं अब खेलना शुरू कर रहा हूँ तो मैं कहूँगा रात तक मैं अपना मैच मुकम्मल कर चुका हूँगा, ठीक है जी। तो किसी एक पॉइंट से लेकर किसी दूसरे फ्यूचर के पॉइंट तक आप जो इंडिकेट करते हैं वो उसे हम फ्यूचर परफेक्ट प्रोग्रेसिव का नाम देते हैं और उसे कंप्लीट करके छोड़ते हैं, ठीक है जी। कंटिन्यूस नहीं छोड़ देते बल्कि कंप्लीट करके छोड़ते हैं किसी भी काम को। तो इसकी सबसे पहले स्ट्रक्चर की तरफ चलते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जो है हमारे पास वो विल आएगा, उसके बाद हैव आएगा, उसके बाद बीन आएगा। ये तो हम अच्छी तरह से जानते हैं कि इसमें जो परफेक्ट पहला नंबर है तो हैव उसके लिए इस्तेमाल हो रहा है, हैव के बाद बी आ रहा है, बी की थर्ड फॉर्म है बीन, ठीक है। और बीन चाहे थर्ड फॉर्म हो चाहे फर्स्ट फॉर्म हो, उसके बाद हमेशा प्रोग्रेसिव में मेन वर्ब लगता है या बेस की फर्स्ट फॉर्म लगती है, उसके साथ आईएनजी का इजाफा होता है। जैसे बाय नेक्स्ट मंथ, अगले मंथ से I will have been working here for three years, कहता है कि अगले मंथ से मैं तीन सालों तक काम कर चुका हूँगा, ठीक है। इसी तरह दूसरा they will have been playing tennis for three hours by noon, कि वो दोपहर से जो है ना तीन घंटों के लिए टेनिस खेल चुके होंगे। अब यहाँ पर जो विल है उसके बाद जो है हैव बीन आया है एज अ हेल्पिंग वर्ब और उसके बाद प्रेजेंट पार्टिसिपल के साथ आईएनजी की फॉर्म लगी है। तो ये थी जी हमारी चार टाइप्स। अब उनकी जो हमारे पास टेंसेस की फॉर्म है उनके बारे में ज़िक्र करते हैं। हमारे पास टेंसेस की चार फॉर्म है जिसमें हमारे पास interrogative, active voice, passive voice और दूसरी हमारे पास आती है negative सेंस। तो सबसे पहले हम active voice और passive voice की तरफ देख लेते हैं। active voice मैंने पहले बता दिया कि ये जितनी भी टाइप्स हैं ये एक्टिव वर्ब रखती हैं, तो ये सारी की सारी active voice में आ रही हैं। हम सबसे पहले इनके जो है ना डिफरेंस के बारे में देख लेते हैं। active voice और passive voice की तरफ चलते हैं। तो मेरे पास जो active voice है और passive voice है, इनमें डिफरेंस ये है कि हम जो है ना active voice में एक्टिव वर्ब का इस्तेमाल करते हैं और जब भी एक्टिव वर्ब का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा जो फोकस होता है वो सब्जेक्ट पर होता है। और इसी तरह से हम passive voice में जो है ना आ, क्या करते हैं कि पैसिव वर्ब इस्तेमाल करते हैं और पैसिव वर्ब क्या होता है कि उसका जो फोकस होता है वो सारा का सारा जो है ना वो ऑब्जेक्ट पर होता है। जैसे she will clean the room tomorrow, अब शी जो है सब्जेक्ट है, इस पर सारा फोकस है और room will be cleaned by her, तो ये रूम जो पहले आ गया तो हमारे पास ये ऑब्जेक्ट हो गया और ऑब्जेक्ट पर सारा फोकस है। तो कैसे चेंज करते हैं हम जो है ना active voice को passive voice में, तो इसमें बाकायदा मैंने डिटेल से बताया कि यहाँ पर दे विल इनवाइट, अब यहाँ पर दे हमारे पास सब्जेक्ट है और विल इनवाइट यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब और वर्ब आ जाता है। फिर one hundred people, one hundred people object है जिन पे काम होना है, तो हम क्या करेंगे ऑब्जेक्ट को पकड़ेंगे, फोकस पे ले आएंगे, यानी सबसे पहले ले आएंगे। फिर विल के बाद हमेशा बी की फॉर्म लगती है और जब भी passive voice में हम किसी चीज़ को कन्वर्ट करते हैं तो हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद बी की फॉर्म लगेगी और बी की फॉर्म लगने के बाद हमेशा पास्ट पार्टिसिपल आएगा, यानी थर्ड फॉर्म आएगी। जैसे she will be invited to the wedding, ठीक है जी, यहाँ फिर one hundred people will be invited to the wedding. तो यहाँ पर हमारे पास आपको active voice और passive voice की समझ आ गई होगी। तो active voice और passive voice का सिंपल सा फार्मूला भी मैंने बताया है कि आप बी की फॉर्म लगाएं, फिर अब हमारे पास आगे जो है ना थर्ड फॉर्म लगा दें, उसकी पास्ट पार्टिसिपल या फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दें, ठीक है जी। तो यहाँ पर मेरे पास जो है अब इस एक मैं टेबल आपके सामने शो कर रहा हूँ जिसमें हमारे पास फ्यूचर सिंपल और हमारे पास future continuous, future perfect और future perfect continuous में हम जैसे active voice passive voice का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। तो active voice और passive voice में सबसे पहले देखते हैं हमारे पास फ्यूचर सिंपल के बारे में। तो फ्यूचर सिंपल में हमारे पास जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ होता है ना पैसिव में, वो विल बी और शैल बी इस्तेमाल होता है। मैंने पहले बताया कि हम शैल बी इस्तेमाल नहीं कर रहे आजकल, तो हम विल बी का ही इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको पास्ट पास्ट पार्टिसिपल की एक आ, मैंने वर्ब दिया है, जैसे बिल्ड है, तो our house will be built. अब आवर हाउस हमारे जो है ना वो हाउस क्या, आवर हाउस क्या है, वो ऑब्जेक्ट है, और कौन बिल्ड करेगा, कोई ना कोई मिस्त्री करेगा। तो our house will be built in two, मसलन भी हम कह रहे हैं कि हमारे जो घर हैं वो 2025 में तमीर होंगे। अब कौन करेगा इसके बारे में हमने नहीं बताया, तो passive voice में ऑब्जेक्ट मानी रखता है, सब्जेक्ट ज़्यादा मानी नहीं रखता। फ्यूचर परफेक्ट में देख लेते हैं तो इसका जो हेल्पिंग वर्ब है वो विल हैव बीन होगा। आपको बताया है कि विल हैव जो है परफेक्ट का एक जुज़ है, और बीन जो है हमेशा जो है पैसिव में लाजमी आता है हेल्पिंग वर्ब के बाद। तो हमारे पास विल हैव क्या है, हेल्पिंग वर्ब, और बी की फॉर्म क्या आ जाएगी, बीन आ जाएगी। उसके बाद बिल्ड, उसके बाद वैसे ही जो है ना वो एग्जांपल चलेगी, his his house will have been build to next two years के अगले दो सालों तक उसका ये जो घर है वो बन चुका होगा। फ्यूचर कंटिन्यूस की बात करते हैं तो फ्यूचर में हमेशा जो हमारे पास आती है वो विल बी आती है। अब विल बी हमारे पास, आपने अपनी जो हेल्पिंग वर्ब है उन्हें चेंज नहीं करना, हेल्पिंग वर्ब साथ साथ लेते जाना है और उनके मुताबिक आपने जो है ना वो बी की फॉर्म चेंज करनी है। जैसे हम कंटिन्यूस में बात करें तो बी के बाद हमेशा आई एन जी की फॉर्म आती है, और हमने जो है ना पैसिव में बात करें तो हमने हेल्पिंग वर्ब के बाद बी लगाना है, तो विल बी के बाद एक और बी आएगा और पीछे एक बी है, इसकी वजह से उसके आगे आई एन जी की फॉर्म लगेगी, तो विल बी बीइंग। अब बीइंग आ गया है तो ये भी बी की फॉर्म है तो आगे थर्ड फॉर्म लग जाएगी। उम्मीद आपको समझ आ रही होगी, अगर नहीं समझ आई तो कमेंट में जाके पूछ सकते हैं। इसी तरह फ्यूचर है तो फ्यूचर कंटिन्यूस में will have been being, will have been जो है हेल्पिंग वर्ब आगे बीइंग आ जाता है क्योंकि यहाँ पर फ्यूचर कंटिन्यूस की बात हो रही है। तो ये थी हमारे पास पैसिव और इनकी जो डिफरेंट टाइप्स हैं हमारे पास टेंसेस में, उस उसमें जो इस्तेमाल होता है हेल्पिंग वर्ब के थ्रू, और उसकी मैंने कुछ एग्जांपल्स के बारे में बात की। चलें जी, अब हम interrogative के बारे में बात करते हैं। भाई ये interrogative हमारे पास भला क्या है, तो interrogative में हम किसी चीज़ के बारे में इंक्वायर करना चाहते हैं, किसी चीज़ के बारे में हम जो है ना कोई नॉलेज लेना चाहते हैं, कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, तो ऐसे सेंटेंस को हम interrogative सेंटेंस का नाम देते हैं। जैसे an interrogative is a type of a sentence that is used to ask a question और इंक्वायर अबाउट समथिंग। ठीक है जी, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर भी दो टाइप्स हैं इसकी interrogative की, दो टाइप्स हैं। सबसे पहले आ जाती है येस और नो में, हमने सिर्फ ये जवाब देना है जो हम पूछ रहे हैं वो हाँ ठीक है या नहीं है। दूसरा मुकम्मल इंक्वायर करते हैं। पहले में हम क्या करते हैं कि जो हेल्पिंग वर्ब है उसे पहले ले जाते हैं सब्जेक्ट के, जैसे विल के बाद सब्जेक्ट, फिर बेस वर्ब, फिर इसकी एग्जांपल देती है will you come to the party, क्या तुम पार्टी पर आओगे, या तो हम नो कह सकते हैं या हम यस कह सकते हैं। दूसरी टाइप डब्ल्यू एच की आती है, यानी डब्ल्यू एच के बाद आप कुछ वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, जैसे ई आर ई वेयर बन जाता है, डब्ल्यू एच ए टी वट बन जाता है, इस तरह के वर्ड्स का यूज़ करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि मैं आपको इसका फार्मूला बताता हूँ कि मेरे पास डब्ल्यू एच और फिर आगे वर्ड, फिर विल, फिर सब्जेक्ट, फिर बेस फॉर्म आएगी। ठीक है जी। तो what will you do tomorrow, कि आप कल क्या करोगे। अब आपको यहाँ पर मुकम्मल एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि मैं कल क्या करूँगा। नेक्स्ट जी, हम चलते हैं अपने जो है ना टेबल की तरफ। टेबल में मैं आपको बाकायदा बताऊंगा सिंपल टेंस में हम कैसे इसे यूज़ करते हैं, फिर फ्यूचर कंटिन्यूस में कैसे यूज़ करते हैं, फ्यूचर परफेक्ट में कैसे यूज़ करते हैं और फ्यूचर आप कह सकते हैं कि फ्यूचर परफेक्ट प्रोग्रेसिव में कैसे यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ पर जो बात करेंगे सिंपल फ्यूचर की बात करेंगे येस और नो में, तो हमारे पास विल, इसका जो फार्मूला है वो will plus subject plus base verb हो जाता है। तो इसकी एग्जांपल यह will you come to the party, क्या तुम कल पार्टी पर आओगे। और अगर हम व्हाट की बात करें तो ए टी का या फिर ई आर का इजाफा होता है और उसके मुताबिक हम जुमले को इस्तेमाल करते हैं। जैसे simple future what interrogative, W H interrogative की बात करें, interrogative की बात करें तो W H word plus will plus subject plus base verb. तो what will you do tomorrow, यानी इसमें हमारे पास सबसे पहले कोई ना कोई डब्ल्यू एच उसके साथ वर्ड आता है, फिर हमारे पास हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर हमारे पास सब्जेक्ट आता है, फिर हमारे पास आ, आ, फिर हमारे पास मेन वर्ब आता है। इसी तरह फ्यूचर कंटिन्यूस में आ जाता है तो will plus subject plus be की फॉर्म आ जाती है वर्ब को I N G करने के लिए, I N G verb के साथ I N G लगाने के लिए। तो will you be working, will you, अब यहाँ पर विल क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब, यू जो है हमारे पास वर्ब हो गया, सब्जेक्ट हो गया, और बी जो है हमारे पास इजाफा हुआ है किसके लिए, कंटिन्यूस को फॉर्म, कंटिन्यूस की फॉर्म जारी रखने के लिए। Will you be working, क्या तुम काम कर रहे होगे, ठीक है जी। तो इस तरह से हमारे पास फ्यूचर कंटिन्यूस का डब्ल्यू एच हमारे पास वर्जन आ जाता है। डब्ल्यू एच के बाद हमारे पास विल लगेगा, फिर हमारे पास सब्जेक्ट लगेगा, फिर हमारे पास बी की फॉर्म लगेगी, फिर हमारे पास वर्ब के साथ I N G की फॉर्म लगेगी। फ्यूचर परफेक्ट की बात करते हैं तो बी की जगह हमारे पास हैव का बस जो है ना वो चेंज आएगा, क्योंकि अगर किसी चीज़ को थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो हमें जो है वो किसी भी मेन वर्ब के पहले जो है ना हैव लगाना पड़ेगा, और किसी को कंटिन्यूस में चेंज करना है तो active voice की बात कर रहा हूँ, तो हमें क्या करना पड़ेगा, आ, किसी भी चीज़ को जो है ना वो उससे पहले बी की फॉर्म लगाना पड़ेगा। और यहाँ पर जो हमने interrogative की बात की है वो एक्टिव के लिए की है। वैसे passive voice को आपको समझ आ गई होगी तो आप आराम से उसका भी कर सकते हैं। तो हमने तीन टेंसेस की बात की, सबसे पहले सिंपल फ्यूचर, फिर हमने फ्यूचर कंटिन्यूस और फिर हमने फ्यूचर परफेक्ट की बात की। हमारे पास जो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस है वो ज़्यादातर इस्तेमाल नहीं होता, इसलिए हमने उसमें बात नहीं की। बाकायदा हम समरी में उसके बारे में बात करेंगे, करने की कोशिश करेंगे। तो चलें जी, हम नेक्स्ट अपने लास्ट जो हमारे पास प्रॉपर्टी आ जाती है उसकी तरफ चलते हैं, जिसके जिसको हम कहते हैं negative sentence. Wow, negative sentence कैसे बनता है, हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं, उसके बाद नॉट लगाते हैं, उसके बाद जो बेस फॉर्म होती है वर्ब की वो लगा लेते हैं जी। देखें जी, हम कहते हैं subject plus helping verb plus not और फिर हम बेस वर्ब लगाते हैं। अब हम इसकी शॉर्ट फॉर्म भी लिख सकते हैं, विल के बाद वॉन्ट, ठीक है जी, वॉन्ट भी लिख सकते हैं विल की जगह। तो यहाँ पर मैं आपके सामने एक सिंपल सा टेबल इसका रख देता हूँ जिसके बारे में बाकायदा बताया गया है। तो हम सिंपल फ्यूचर की तरफ चलते हैं। सिंपल फ्यूचर जो नेगेटिव है उसके, उसमें क्या होता है, उसका जो फार्मूला है वो है हमारे पास सब्जेक्ट आ गया, फिर हमारे पास विल आ गया, फिर हमारे पास नॉट आ गया, फिर हमारे पास उसकी बेस वर्ब आ गया। ठीक है जी। जैसे I want travel by train, या आप ये भी कह सकते हैं I will not travel by train, मैं जो है ना वो ट्रेन के ज़रिए नहीं जाऊंगा। यहाँ पर नहीं नहीं का इस्तेमाल हो रहा है, नॉट इनकार करता है किसी चीज़। अब फ्यूचर कंटिन्यूस के आई विल नॉट बी, अब बी की फॉर्म क्यों इस्तेमाल हुई है इस पर हम बाकायदा बहस कर चुके हैं कि बी जो है कंटिन्यूस को जारी रखने के लिए। जैसे he won't be working on the project at this time tomorrow. फिर हमारे फ्यूचर आ जाता है कि फ्यूचर परफेक्ट नेगेटिव, उसके बारे में हम बात करते हैं तो फ्यूचर के बाद विल के बाद नॉट आएगा, फिर हमारे पास हैव आएगा। आपने इनकी जगह चेंज नहीं करनी, हैव हैव के बाद हमेशा पार्टिसिपल आता है और बी के बाद हमेशा आई एन जी आता है। आपने ये नहीं करना विल बी नॉट बीइंग, ये जुमला गलत हो जाएगा, या विल हैव नॉट, ये भी जुमला गलत हो जाएगा। आपने हैव को हमेशा वर्ब के पीछे रखना है, बी को भी हमेशा वर्ब के पीछे रखना है। तो ये थी हमारे पास नेगेटिव की जो है ना वो समरी और उसकी जो इस्तेमाल होता है फ्यूचर की टाइप्स में, उसके जो है ना वो एग्जांपल और उसके साथ फार्मूला। तो अब हम समरी कर लेते हैं कुछ जल्दी जल्दी से कि हमने पढ़ा क्या है। समरी की तरफ चलते हैं। तो मेरे पास जो सबसे पहले हम टेंसेस की बात करें तो टेंसेस में टेंसेस में हमारे पास future simple, future continuous, future perfect और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। इनमें हम हेल्पिंग वर्ब की बात करें तो हेल्पिंग वर्ब में कैटेगरीज आ जाती हैं, जैसे interrogative, active voice, passive voice और नेगेटिव। अगर हम फ्यूचर सिंपल की बात करें interrogative को मद्देनज़र रखते हुए तो हमारे पास विल प्लस बेस फॉर्म आएगी और हमारे पास जो है ना हेल्पिंग वर्ब आ जाएगा। यानी विल के बाद हमारे पास सब्जेक्ट आएगा, फिर हमारे पास बेस फॉर्म आएगी, फिर हमारे पास हेल्पिंग वर्ब आ जाएगा। फिर अगर फ्यूचर की बात, फ्यूचर कंटिन्यूस की बात करें तो विल बी के बाद, विल की बी, विल के बाद सब्जेक्ट आएगा, फिर हमारे पास बी की फॉर्म आएगी, फिर हमारे पास वर्ब के साथ आई एन जी लगेगा। हम फ्यूचर की बात करें तो विल के बाद हमेशा सब्जेक्ट आएगा और हैव के बाद पास्ट पार्टिसिपल लगेगा। और फ्यूचर परफेक्ट की बात करें तो विल के बाद जो है ना सब्जेक्ट आएगा, फिर हैव बीन के बाद वर्ब के साथ आई एन जी लगेगी। लेकिन मैंने बताया कि फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस इतना ज़्यादा interrogative में इस्तेमाल नहीं होता। फिर active voice की बात करें तो active voice के फार्मूले आप जानते हैं, विल के बाद बेस फॉर्म, फिर विल बी के बाद आई एन जी, फिर विल हैव बीन के बाद पास्ट पार्टिसिपल, फिर हमारे पास will have been plus I N G. अगर हम passive voice की बात करें तो passive voice में उल्ट हो जाता है कि हमारे पास जो है वो विल के बाद हमेशा बी आता है, उसके बाद हमेशा पास्ट पार्टिसिपल आता है। तो विल विल बी, फिर हमारे पास बी की फॉर्म आएगी, फिर पास पास्ट पार्टिसिपल आएगा, फिर विल हैव जो कि परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब है उसके बाद बी की फॉर्म आएगी, फिर हमारे पास पार्ट पास्ट पार्टिसिपल आएगा। और अगर हम परफेक्ट की बात करें विल हैव बीन, उसके बाद बी की फॉर्म आएगी, फिर हमारे पास पास्ट पार्टिसिपल लगेगा। नेगेटिव की बात करें तो सिंपल है कि हम जो है ना हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाते हैं। है जि, जितने भी हैं उनके बाद हेल्पिंग वर्ब फिर नॉट, फिर उनके मुताबिक जितनी भी उनकी टाइप्स हैं उन वो आ जाएंगी। जैसे विल नॉट आगे बेस वर्ब, फिर विल नॉट बी, बी के जो है वो इंडिकेट करता है फ्यूचर कंटिन्यूस को, और फिर हमारे पास आ जाएगा विल नॉट हैव, हैव जो है उसके आगे थर्ड फॉर्म आएगी, फिर विल नॉट हैव बीन, उसके बाद हमारे पास आई एन जी की फॉर्म आएगी। तो ये थी जी हमारी आज की समरी, ये था हमारा आज का Future Tense। तो उम्मीद है आपको पसंद आया होगा आज का लेक्चर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।